हिंदी साहित्य के अगर हम काल विभाजन की चर्चा करें तो काल विभाजन से लगभग एक प्रश्न आना संभावित है। तो काल विभाजन से भी आपको प्रश्न समझ लेने हैं। कल हमने पिछले वीडियो में हमने ये बताया था आपको कि पत्रिकाएँ जो महत्वपूर्ण हैं, ऐसे ही काल विभाजन से आपको याद करना, ये काव्य का काल विभाजन है और काव्य का काल विभाजन है, इससे आपको क्या करना है, इससे ही हम अभी बता देंगे आपको गद्य का भी इसी के माध्यम से काल विभाजन। ठीक है, तो वीर गाथा काल संवत 1050 से 1375। अब बच्चों को कंफ्यूजन ये होता है कि संवत और ईस्वी सन में, तो अगर इस संवत को ईस्वी सन बनाना है तो इसमें से सत्तावन आपको माइनस करने होंगे। ठीक है, जैसे 1050 से आप सत्तावन माइनस करेंगे तो क्या बचेगा, 900। कितना बचेगा, 900 कितना बचेगा, 900, यानी सत्तावन घटाएँगे ना तो नौ सौ तिरानवे बचेगा। नौ सौ तिरानवे और सात हो गया एक हजार और पचास। ठीक, नौ सौ तिरानवे ईस्वी से लेकर के नौ सौ तिरानवे ईस्वी से लेकर के अब तेरह सौ पचहत्तर है तो इसमें भी सत्तावन घटा देंगे तो तेरह सौ कितना बचेगा, तैतालीस बचेगा ना, इसका भी सत्तावन आप घटा लीजिए। ठीक है, तो यहाँ पे बचा आठ और सात में से पांच गया, यानी छह में से पांच गया, कितना बचा एक, यानी तेरह सौ अट्ठारह। ये हो गया आपका ईस्वी सन। ठीक है, इसके इसके मध्य कितना अंतर आपको मिल रहा है, इसके और इसके मध्य कितना अंतर मिल रहा है, यानी 1050 से 1375 तक तो 325 वर्ष का अंतर है। क्या यहां पर भी 325 वर्ष का अंतर मिल रहा है? बिल्कुल मिल रहा है। 300 इसमें जोड़ेंगे, 9 3 1200 हो जाएंगे, 25 इसमें जोड़ेंगे, 25 3 28 तो 18 हो जाएगा। बिल्कुल, तो सही आपका तेरह नौ सौ तिरानवे से तेरह सौ अट्ठारह ईस्वी ये बन रहा है, यानी कि 1050 से 1375 संवत आपका जो है क्या रहा है, आपका वीर गाथा काल, जिसको हम आदिकाल बोलते हैं। तो आप संवत से सन बनाना सीख लीजिए, सत्तावन घटा दीजिए, ईस्वी सन बना बन जाएगा। ठीक है, मैं एक बार लिख देता हूं, सत्तावन घटाकर ईस्वी सन बन जाता है। ठीक है, ईस्वी सन बनता है। ठीक, ये बात आपको ध्यान रखनी है, सत्तावन घटा दीजिए। तो वीर गाथा काल 1050 से संवत 1375 तक। भक्ति काल की अगर हम बात करें तो संवत 1375 से लेकर के 1700 ईस्वी 1700 तो संवत तक रहा। रीति काल की अगर हम बात करें तो संवत 1700 से 1900 तक रहा। और अगर गद्य काल यानी आधुनिक काल की हम बात करें तो 1900 से उन्नीस सौ चौरासी तक रहा। और इसी में आपका जो आता है आधुनिक काल में तमाम युग आगे चलते हैं, भारतेंदु युग, पूर्व भारतेंदु युग, छायावादी युग, छायावादोत्तर युग आदि आदि चलते रहते हैं।
अब यहाँ पर हम चर्चा करेंगे कि आधुनिक काल में आपको कहां से कहां तक चलना है। ये गद्य साहित्य का काल विभाजन है, यानी कि आप आधुनिक काल समझिए, ठीक है। आधुनिक काल, अब पिछली बार, पिछला आपने पढ़ा था हिंदी साहित्य का इतिहास, यानी अभी जो हमने बताया आपको आदिकाल, मध्यकाल, रीतिकाल, फिर आधुनिक काल। आधुनिक काल में अगर हम बात करते हैं पूर्व भारतेंदु युग की, पूर्व भारतेंदु युग प्राचीन युग इसे कहा जाता है। तेरहवीं शताब्दी से अठारह सौ अड़सठ ईस्वी तक पूर्व भारतेंदु युग चला, ठीक है। और भारतेंदु युग की अगर चर्चा करें हम तो सन अठारह सौ अड़सठ से 1900 ईस्वी तक का जो काल है, यहाँ पे ईस्वी सन में है। अभी जो हमने बताया था वो कहाँ था, वो आपका संवत में था, अब ये ईस्वी सन में है। तो ये चीजें ध्यान रखना, आप संवत सन में बना के पढ़ लीजिएगा, ईस्वी में बना के पढ़ लीजिएगा। द्विवेदी युग की अगर हम चर्चा करें तो सन 1900 ईस्वी से, यानी कि महावीर प्रसाद द्विवेदी के हिंदी साहित्य में आगमन से, यानी कि सरस्वती पत्रिका के संपादन और स्थापना से ही प्रारंभ होता है द्विवेदी युग। 1922 ईस्वी तक द्विवेदी युग माना जाता है। अगर छायावादी युग यानी शुक्ल युग की हम बात करें तो 1922 ईस्वी तक, 1922 से 1938 ईस्वी तक जो है माना जाता है। क्या शुक्ल युग जिसको बोलते हैं या फिर जिसको आप बोलते हैं क्या छायावादी युग। शुक्लोत्तर युग यानी जिसको छायावादोत्तर 1938 से उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी तक मानते हैं, और स्वतंत्रोत्तर युग यानी उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद का जो भी युग रहा वो आपका स्वतंत्रोत्तर युग मान लिया गया है। तो ये सारी चीजें आपको क्लियर हो गई होंगी। तो ये सारे काल विभाजन थे, उम्मीद करते हैं आपको बेहतर समझ में आए होंगे। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं कल एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, खुश रहिए, ढेर सारी शुभकामनाएं आपके उज्जवल भविष्य के लिए। संवत और सन में, ईस्वी सन में अंतर क्या है आप ध्यान रखना, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए ताकि हम आपको चीजें मुहैया कराते रहें। यूपी बोर्ड से रिलेटेड सारी जो आपकी न्यूज हैं सब टेलीग्राम चैनल पे डालते हैं, तो जो भी टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं कर पाता है वो यूपी बोर्ड की अपडेट्स नहीं पाता है। बहुत बहुत धन्यवाद।